नमस्कार दोस्तों, budget 2021 ने ULIP Plans के टैक्सेशन की बात की है। तो ये ULIP Plans क्या है सर और इनका टैक्सेशन किस प्रकार से हो सकता है, इस बात को समझने के लिए आज की वीडियो आपके सामने प्रस्तुत है। तो सबसे पहला प्रश्न दोस्तों, what is a ULIP plan? Technically इसकी बहुत बढ़िया डेफिनेशन बनाई जा सकती है, लेकिन मैं आपके सामने सरल रूप में रखता हूं। Unit linked insurance policy means a life insurance policy which has components of both investment and insurance and is linked to a unit. तो सिंपली स्पीकिंग सर, मान लीजिए मेरे पास में इन्वेस्टमेंट के लिए 2 लाख रुपए हैं और मेरे पास में कोई इंश्योरेंस कंपनी है जो ये कहती है कि भाटिया जी आप ये हमारा एक इंश्योरेंस प्लान ले लीजिए, इसमें आपका सर्टेन अमाउंट तो हम इंश्योरेंस में एलोकेट करेंगे और कुछ पैसे से आपको कुछ यूनिट्स अलॉट करेंगे जिससे हम अच्छी कंपनीज के शेयर या डेट सिक्योरिटीज में पैसा लगाएंगे और उनका जो रिटर्न आएगा वो आपको लॉन्ग टर्म में एक अच्छा रिटर्न दे पाएगा। तो बेसिकली क्या है दोस्तों, म्यूचुअल फंड का टैक्सेशन ऑलरेडी होने लग गया और यूलिप में जो लोग इन्वेस्ट कर रहे थे वो एक तरीके का म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट भी कर रहे थे। तो दोनों प्रोडक्ट्स को बराबरी पर लाने के लिए एक तरीके से ULIP Plans का टैक्सेशन की बात यहां पर की गई है। तो मैंने जो यूलिप का एक कॉन्सेप्ट आपके सामने रखा, I hope you may be able to understand that. अब यहां देखिए दोस्तों, आपके सामने ये जो नए प्रावधान आए हैं वो क्या है, एक एक बिंदु के रूप में रखने की कोशिश करता हूं। If you contribute more than 2.5 lakh a year towards one or more ULIP plan, then the policy maturity shall be taxable in income tax law. यानी मान लीजिए फॉर एन एग्जांपल मैंने आईसीआईसीआई से, एचडीएफसी से, ऐसे ही बिरला सन लाइफ से, तीन अलग-अलग कंपनियों से यूलिप पॉलिसीज ले ली। अब अगर मैंने इंडिविजुअली कोई पॉलिसी ली या तीनों से मिलाकर के अलग-अलग पॉलिसीज ली और मेरा साल का कंट्रीब्यूशन एक या एक से ज्यादा पॉलिसीज में 2.5 लाख से ज्यादा का है, तो सर कंट्रीब्यूट करते समय मुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिस दिन मुझे आज 5 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद मैच्योरिटी मिलेगी यूलिप की, उस दिन मेरे हाथ में टैक्सेबिलिटी आएगी। ये बात समझनी है। दूसरा प्रश्न दोस्तों, such taxation will be under the head capital gain, यानी जिस दिन आपके हाथ में मैच्योरिटी आएगी उस दिन आपका टैक्सेशन दोस्तों कैपिटल गेन हेड में आएगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यानी अगर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ तो आपकी tax rate concessional tax rate होगी, तो आपका कैपिटल गेन हेड में टैक्सेशन होगा सर यूलिप के रिडम्पशन का। जैसे आप कोई अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं, कुछ सालों बाद आपको जो रिटर्न आएगा उसमें आपका कैपिटल गेन का कंप्यूटेशन होकर के फाइनली टैक्स लायबिलिटी लगेगी। मैं इस बात को आगे एक एग्जांपल से भी आपके सामने रखूंगा। Tax shall be payable in the case of long term capital gain at the rate 10%।
तो क्योंकि अगर आप जनरली यूनिट्स के केस में सर 12 महीने से ज्यादा का गेन लॉन्ग टर्म हो जाता है, तो 12 महीने बाद अगर आपका यूलिप सरेंडर होता है या यूलिप की मैच्योरिटी आती है तो आपका कैपिटल गेन अंडर सेक्शन 112 मात्र 10% की रेट पर दोस्तों टैक्सेबल होगा। The limit of 2.5 lakh is for all ULIPs combined together. ये बात मैंने आपको पहले ही बोल दी। अब आपका एक जेन्युइन प्रश्न होगा कि भाटिया जी, अगर मैंने 1 फरवरी 2021 जब से बजट प्रावधान आया उससे पहले कोई पॉलिसी ले रखी थी और उसमें मेरा 2.5 लाख से ऊपर का कंट्रीब्यूशन था, तो क्या वो पॉलिसीज का भी मैच्योरिटी टैक्सेबल होगा? मेरा कहना है सर उस पॉलिसी का मैच्योरिटी टैक्सेबल नहीं होना चाहिए। हाँ, अब एक पॉलिसी सर जिसमें मैं आज तक हर साल 3 लाख का कंट्रीब्यूशन करता आ रहा हूं, इस साल मैंने उसमें 3 लाख का कंट्रीब्यूशन कर दिया से बिफोर 1 फरवरी 2021, तो इस साल तक की जितनी यूनिट्स होंगी उनका रिडम्पशन सर टैक्सेबल नहीं होगा। लेकिन मान लीजिए मैंने 1 फरवरी 2021 ऑनवर्ड्स जो भी इन्वेस्टमेंट किया यूलिप में, उससे मेरा एक साल का इन्वेस्टमेंट 2.5 लाख से ऊपर चला जाता है, तो ऐसी परिस्थिति में सर उन यूलिप्स के बदले मुझे जो यूनिट्स मिलती है उन यूनिट्स का रिडम्पशन सर पूरा 2.5 लाख से ऊपर वाली यूनिट नहीं सर, फिर अगर 2.5 लाख से ऊपर का मेरा कंट्रीब्यूशन है तो पूरा कंट्रीब्यूशन का जो मैच्योरिटी आएगी that will be taxable in my opinion as per the new provision. और आगे सुनिए दोस्तों, however no taxation in the case of death of a person, यानी यदि इंश्योर्ड पर्सन की किसी परिस्थिति में मृत्यु हो जाती है तो उसके लीगल हायर्स को जो पैसा मिलेगा, चाहे वो ULIP policy का क्यों ना हो, वो टैक्सेबिलिटी के स्कोप में नहीं आएगा। तो दोस्तों मैंने कहा था एक एग्जाम्पल से आपके पास बात रखूंगा, बहुत सरल सा उदाहरण है sir. Mister A mister B दो असेसीज हैं, इन्होंने एक ULIP plan लिया सर 30 लाख का, मिस्टर बी ने ULIP plan लिया 10 लाख का। एनुअल प्रीमियम मिस्टर ए का आता है सर 2,75,000 और मिस्टर बी का आता है 95,000। से फॉर एन एग्जाम्पल ये प्लान 10 साल चले, 10 साल तक चलेगा। अब 10 साल बाद मिस्टर ए को उनके लगाए इन्वेस्टमेंट पर 48 लाख का रिटर्न आता है सर, क्योंकि उनका एनुअल कंट्रीब्यूशन सर 2.5 लाख से ऊपर था, तो ऐसी परिस्थिति में उनके लिए जो 48 लाख माइनस 30 लाख का डिफरेंस है दोस्तों वो टैक्सेबल होगा। लेकिन उनकी जगह जो मिस्टर बी हैं सर, जिनको 10 लाख के 16 लाख आ रहे हैं, वो section 10(10D of income tax law में एग्जम्पशन एंजॉय करेंगे, एज्यूमिंग that कि उनका किसी भी ईयर में कंबाइंड यूलिप कंट्रीब्यूशन 2.5 लाख से ज्यादा 1 फरवरी 2021 ऑनवर्ड्स नहीं था। तो दोस्तों आशा करता हूं ये वीडियो आपको यूलिप के टैक्सेशन पर जो भारत सरकार नई व्यवस्था लेकर के आ रही है उस पर कुछ क्लैरिटी देने में सहायक सिद्ध होगी। यदि आपके कुछ इससे रिलेटेड क्वेरीज हों तो आप मुझे लिख सकते हैं, मैं आपके प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करूंगा। मुझे सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।